पूरियो जाए नमस्कार, स्वागत है आपका अभी सिंद्ध के पेशकर्ष खास मुलाकात में मैं हो रतनाकर आपका होस्ट हमने दुनिया में आठ अजुबे आज तक सुने है लेकिन आज जो शक्सित हमारे साथ में यहाँ पर मौजूद है आज इस स्टूडियो में उनसे बातचीत कर रहे के बाद में एक नववा अजुबा जो है उसका इजाद बिलकुल मुझे लगता है कि मैं कर सकता हूँ क्योंकि जो शक्सियत यहाँ पर है यह पूरी दुनिया घुम चुकी है यह पूरी दुनिया में आपका राज चलता है और किस सिल्सिने में चलता है और मैं आपको बता दूँ कैसे दावा करता है इस सिल्सिले को बताने से पहले मैं आपको बता दू कि डॉक्टर एसकुमार जो है चीर परिचित है और अभी अभी इनको इंग्लेंड के लॉट्स अप कॉमें सम्मानित किया गया है ग्रेटेस साइन्टिस के तूर पर आप डॉक्टर भी है और साइन्टिस है मैं स्वागत करता हूँ डॉक्टर एसकुमार का और साथ में भागेश्री जी का बहुत-बहुत स्वागत है आप दोनों नमश्काव लेकिन आपको सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत बदाई हो क्योंकि आप देश में तो ब्रहुन करते ह। इंट्रनेशनल लेवल पर भी ब्रहुन करते हैं। बहुत सारी बाक्षित मुझे आगे करनी हैं लेकिन ये जो आवार्ड आपका हॉस आफ कॉमेंस में मिला है उसके बारे में तुर्ण सामय दर्शक को बताईए दिखिए कि अवार्ड कैसी होती एक ट्रेनर दैखर किसी आदमेगर कोई काम कर रहे हैं और आपको एक घास का एक कुछ नहीं मिल जाए ना तो काम करने की जो प्रोसेस है ना वो डबल हो जाती किसी भी स्याद के तो ये जो आवार्ड जो मुझे दिया है वो जो कुछ हम आपकाम कर रहे हैं उसके उपर उसका रेकनाईशन करके ब्रिटिश पार्लेमेंट में मिला है जो ग्रेट साइंटि इसके लिए ये दावा इसलिए मैं करना जाता हूं कि we are working on the evidence based और जब evidence होता है तो दो चीजें होती है उसमें medical science और science दो चीजें आती है तो science has got a solution for everything on this earth for the welfare of the human being and it doesn't cost much जैसे सूरज है लोग solar power करके use कर रहे है वो तो पैसा नहीं ले रहा है solar उसने पैसा नहीं भागा है आप अपने कर से निकार लिए बराबर है तो ये चीजें भगवान ने आपको दी हुई उसका उसको कैसे किया जाए वालो लेकर medical science है मैं गरत नहीं हूं लेकिन मैं कहना चाहतूँ कि medical science is a manipulated science of a science for the interest of industry अगर मैं industry की बात करूँ तो मुझे industry से इससे में कोई लेना देना नहीं है मैंने आज मेरी उमर 65 है मैंने जिन्दगी में जो चाहा मुझे मिला और तरफ तुम आने वाला जो कल है वो मैंने humanity की तरफ प्रेडिद होके एक अच्छा काम इस दुनिया से जाने के पहले करना चाहता हूं सच लोगों को बताना चाहता हूं मैं समझता हूं कि इस सोच का पर एक संवान होना चाहें उसका रिस्पेट होना चkeitंव बाचा को रहा है हो 강第一 आपसर मैं ज्चुक्त मैं कहिंदा क develops with Accessий Service तक पहुँचा हूँ, इसमें मेरे टीम के लोग भी हैं, मेरे पेशेंट्स हैं, जो हमारे टीम में काम कर रहे हैं, उनकर भी मैं तहे दिल से शुक्र गुजार करता हूँ कि उन्होंने मेरे को आज यहां तक लगा, इसके पहले और एक अवार्ड मुझे मिल चुका है, शायद मैं आपको पताना चाहूँगा, पिछले जुलाई को, 23 जुलाई है, फ्रांस के सेनेट में मुझे भारत गौरो आवार्ड मिला हुआ है, फ्रांस के सेनेट में, तो यह सिलसला तो चलता रहेगा, जब तक काम करते रहेंगे, लोग अप्रिशेट करते रहेंगे, तब तक सिलसला मुझे लगता है, इस रुके का नहीं, बिल्कुल, और यह हम भी दुआ करते हैं, कि इस सिलसला कभी रुके नहीं, क्योंकि कई सारे ऐसे पेशेंट है, जो डायबेटिक नाम से, आज सर, आप किसी भी क्लिनिक में चले जाएए, किसी भी विमारी के लिए चले जाए डॉक्टर सबसे पहले आपको यह सवाल पूछते हैं, कि आपका ब्लड गृप क्या है, आपका ब्लड का क्या है, और दूसरा पूछते हैं कि आपको डायबेटिक है या नहीं है, तो यह कही ना कही उस पेशेंट के दिल में या उसके मन में एक डर पैदा करने जैसी बात भी हो गई है तो इस डर को आपने निकालने का भी काम किया और एक बहतर समाज में एक स्वस्ता समाज की रचना में आपका काफी बड़ा योगदान है एक और आपके बारे में मैं दर्शोकों को बताना चाहूंगा कि जब हमें प्यास लगती हैं तो हम कोवे के पास में जाते में जो 3D की बात करता हूं वो बताना चाहूंगा पहला जो डी है वो है डॉक्टर करें मानोते की इसास में देवता के नाम से देवता बोला तो फिर डी आ गया डॉसरा आ गया डी स्टैंस फर द्रग बराबर है तीसरा डी आ गया फर डर जो कि साथा प्रिटी भी है तो डी दर पैदा हो गया इक इनसान में मैं अगर आखणों की बात करूं न तो पाकिस्तान की बात करूं तो वह थर्टी वर्ल्ड वाइड की बात हो पाकिस्तान में 30% लोगों को डाइविटीज है आखने हैं गॉर्मेंट रहे हैं डबलो एचुट है बात करें ऐसे करते करते हम जाएं तो भारत का जो नंबर लगता है वो 9.6 पे आता है कि एक सो चरो एक सो चालीस करोड की पॉपुलेशन पे 9.6 परसेंट याने करें तेरा या चौदा करोड लोग जो हैं डारेक्ट डाइविटीज की दवाईयां ले रहे हैं और प्री डाइविटी की बात करों तो 25 परसेंट और आप जोड़ लीजिए तो 34 करोड लोग जो हैं 34 से 35 करोड लोग हैं आज भारत में दवाईयां ले रहे हैं जो करीब करीब सौर रुपे की अगर मैं बात करूँ एक रेश्यो अगर ले ले तो 34 हजार करोड रोके की दवाईयां आज भारत में कंजूम हो रही हैं ये समझ के हैं कि डाइविटीज मुझे हो गई हैं और मैं एक ऐसा मैं रिसर्चर हूं दोस्तों जो वीडियो देख रहे हैं मैं उनके बोलना चाहूंगा कि मैं आज भी विद्धारती हूं आज भी मैं ये अपने आपे बहुत बड़ी सोच है कि इस मुकाम पर जाने के बाद में इतना विनमरता से यह कहना कि मैं आज भी सीख र भी टाइफाए ठीक होता है मलेरिया ठीक हो रहा है एक टीबी छे मैंने में थीक हो जाती है पिर अगर डियवीटीज की बात करें तो दो साल तीन साल पांच साल 15 साल 25 साल 30 साल 40 साल जब यह जाता है इस दुनिया से उ तो बोनस करके अपने साथ पर डायविटीस को साथ पर लेकर जा रहा है। तो बोनस करके अपने साथ पर रहा है। वह पर बोनस कुछ पर तो अपने साथ पर रहा है। तो पर रहा है यहीं तो कमें बोनस को आपने साथ रहा है। और अपना नॉर्मल जैसे नॉर्मल लोग खाना खाते है वैसे खाना खाए तो इसके लिए अवने कुछ प्रोड़क्स डेलोग किया तो इसमें सबसर पहले आता है हमारा चावल जो अप्रोप्य डायेट ट्राइज के नाम से जाना जाता है इसमें जो ये जनेटिकली मॉनिफाइट किया गया हुआ है जिसमें सिरिफ 20% काभोहट्रेड है तो जितने भी पेशेंस होते हैं सिरिफ डायेटिक पेशेंस ही जिनें अपना हेल्डी लाइश्टाल भी दिना चाते हैं जिनको फिग्नी की प्रॉब्लम्स भी होती है वो अच इसलिए बहुत सारे से उप्षेंस लाले कि आप अच्छे से पेड़ बर खाईए उस राइस का एक ही आपको क्या बहुत है उसके पीछे है कि आप कितना भी खाए और स्वस्त्र है और शुगर बिना वड़े आपकी मैं बिल्कुर यह समझता हूँ कि भागे सुझे आपने लोगों के लिए और खास करके डाइबेटिक तो मुझे यह वर्ड भी यूज करने से दर लग रहा है क्योंकि विन इट डॉजन्ट एग्जिस्ट तो उसका नाम है क्यों हो डॉक्टर साब से बातचित करते हैं डॉक्टर साब में एक बात कही थी कि पूरे भारत में 362 मैं जैसा कि कहा कि कुवा पैसे के पास जाना चाहता है तो अल वर्ल इंडिया तुसर गुंते ही और अपने पेशन्स के पास जाकर उनको ठ्रीट करते हैं अपने आप में बहुत बड़ी भावना और क्या एक्सपर्शन प्लान है सारो कितने डिस्टिक को आपको कवर करना है द कॉंबे दिली कलकरता जिसी जगर पर नहीं पहुंच सकते हैं तो हमने सोचा कि चलो हम उनके पास तक जाए ताकि आने वाला कल जो है डाविडी जो महरूम नहीं रह सके वो अच्छे तरह से उसको ट्रीटमेंट मिल सके वो समझ सके और इस भारत में जो मैं सोच रहा हूं क अगले पिचास साथ में महरत डाविडी से मुक्त होना चीए तो उसके एक पहल है क्योंकि हर आदमी कैपेबल नहीं है कि इतने दूर तक ट्रेवल करें तो भी आज मेरे पास में आपको बड़ा जान कर आश्यर होगा कि बावन डेली जैसे अगर भी नेपाल से बोटान से बंगलादेश से पिशेंट हमारे पास आज भी आ रहे हैं क्योंकि वो अच्छा होना चाहते हर आदमी जीना चाहता है तो आ रहे हैं लेकिन हम हमारी मान सकता है कि हम जैसे आपने बोला कि जो पैसा है कि कुआ पैसे हम उनके डोर तक जाना चाहते ताकि इस ठरपी का लोग जादा से जादा उप्योग कर सके और डाइविडिस मुक्त हो सके इंटरनेशनल लेवल पे सर आपका अनुभव कैसा रहा है इस थेरपी को लिए देखिए जहांते थेरपी की बात तो मैं आज आज आपको बताना चाहूंगा कि हम लोग डीप में नहीं जाते हम को कहीं ने कह ही रूट कॉस में जाना पड़ता है तो मैं साइंस की बात करना चाहूंगा हम लोग पहले कैसे थे तो अब्जरुटरी बेस पे चलते था आज आएरविदा क्यों पीछे हैं हम पहले देखते थे कि मौसम आया पत्या हरी हुई फिर पीली हुई नीचे गिरी और इसकी साथ अब्जरुटरी बेस पे चलता था उससे हम लोग रितु समझ लेते थे कि यह करता था आज भी कहीं इसमें इसा थे कि सूरज कहां से परफेक्ट टाइम बता दिया जाता है लेकिन आज का जो मौडरन साइंस है आज की जो मौडरन थॉट प्रोसेस है उसको एविडेंस चा है तो एविडेंस यह बोल रहा है कि भारत में या पुरे विश्वकी में बात करूं तो मैं तो आज भी यह बोलना चाहूंगा कि लोग भ्रमित हैं कि उनके डाइबिटीज है क्योंकि जो टेस्ट अधूरे हैं मेरा एक शब्द में हमेशा मेरे वीडियो जे बोलता हूंग कि बड़ी हुई शुगर को न समझे डाइबिटीज और इसका मैंने ट्रेड मार्क लिया है क्योंकि कई लोग इसको इस्तमाल करने लगे इस सेंटेंस को अपने वीडियो में तो मैंने को ट्रेड मार्क लेना पड़ा मुझे कहां कि भाई यह बोलना ज़रा मुश्किल हरा भी भोल रहा है तो मैंने तुरंद उसका ट्रेड मार्क के लिए में अपलाई किया और मैंने ले लिया तो बड़ी हुई शुगर और डाइबिटीज दोनों अलग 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 चीजे हैं जैसे क्वाइन होता है क्वाइन के तरफ दोनों चीज एक साइड अलग होता है तो पोस्ट में शुगर तीसरी होती है आपकी एजबी एवन सी ग्लाइसुलेटेट हीमोगुलूमी फॉर थ्री मंस मैं आप से पूछना चाहूंगा रत्नागर जी क्या आपने कुछ तीसरी टेस्ट के भी सुनी है आपने नहीं मैंने तो जो आपने जो तीन बात है उसमें से दो ही मैंने सुनी थी प्री मिल मतलब खाली पेट और उसके बाद में पोस्ट मिल डाइबेटिक्टेज इतनी मैंने सुनी थी तीसरी का तो मैं शायद अभी भी बोलने पाँ मेरे जीब के शाय टुकड़े पढ़ जाये हो बोलते हैं कई राज्यों में फास्टिंग और पो को पूछा जाता है कि भारत आपके घर में किसी को डाइबीटीज है क्या तो वो हमेशा बोलता है हां ही बोलता क्यों घर में किसी ने किसी को होता है हेरिडिटरी पकड़के वो बोल दिया जाता है तीसरा फास्टिंग फोस्ट में शुगर बढ़ी रहती है बंदे को यह बोल दिया जाता है कि भाई तेरी शुगर तेरे को डाइबीटीज हो गया तेरे को जिंदगी पर गोलिया यह लिखके दे रहा हूं तुझे ले रहा है अब वो जो मन्दा है जो पेशेंट है तो सब कॉंशियस माइन में वो बैड गया उसके वो कभी निकलता नहीं है कि उसने कभी देखा ही नहीं गुए लाइब में कि इसीको ठीक होते हुए खास करके डाइबेटीज का जिसको थपा लग लग गया है और उसनने कभी देखा में जाने की कोशिश किया तो मैंने कुछ और टेस्ट पाए मेडिकल बुक्स में जैसे हम लोग फास्टिंग शुगर की बात करते हैं तो उस समय यह बोल दिया जाता है मेडिकल प्रफेशन के तरफ से कि भाई आपके वाड़ी में इंसुलीन नहीं बन रही है इसलिए आपको डियाबिटीस होगी दूसरा आपके जो पैंक्रियाज है वो काम नहीं कर रहा है लेकिन आपने किस बेसिस पे किया यह तो मुझे बताईए थोड़ा सा इसके भी टेस् जो विचिस नॉट नॉन है लेकिन उनको चिपाया गया है मैं बोलता हूं कि उसके उपर इंफसाइज नहीं किया गया है भाई एजुकेश्टिल लेवल पे तो उसमें सबसे पहली टेस्ट होती जैसे मैंने बताएगी जो फास्टिंग शुगर की बात होती वैसे ही एक होत में वो नॉर्मल पाए जाती दो से पचीस इसकी लिमिट होती है तुम मैंने अपने इसमें पाएगी करीब सारे पेश्टिंट के अंदर इंसुलीन बन रही है फस्त दूसरा होता है सी डेश पेप्टाइट यह सी पेप्टाइट तभी आता है जब बॉडी के अंदर तो जब यह सी पेप्टाइट आपको और बताना चाहूंगा कि जो सी पेप्टाइट है यह जो बाहर से हम इंसुलीन लेते हैं एक्सोजेनी उसमें यह नहीं पाया जाता है भगवान ने दो चीज़ अपने पास रखी है एक तो अंगुठा की लखीरे यह आप यू केनोट रिप्लेस दिस तो आप तो इसको बना नहीं सकते तो भगवान बोल रहा है बटा तुम चान पर चले जाओ मंगल पर चले जाओ लेकिन सी पेप्टाइट नहीं बना पाऊ गया सी पेप्टाइट तभी आता है जब इंडूजिनिस इंसुलीन सिक्रीट होती तो यह भी नॉ तो इसकी जो लिमिट होती पॉइंट के उपर होती है 3.7 पॉइंट है अगर पॉइंट की नीचे है तो आपको डाइविटी जे आपको इंसुलीन लेना है में हुआ सिंबल सी चीज़ है तीसरा होता है होमा आयार इसके अंदर हमारे शरीर के अंदर जो पेंक्रियास है उस तो यह जो तीन टेस्ट है इसके साथ में यह टेस्ट करना भी हर डायबेटिक पेशन्ट जो यह देख रहे हैं करपिया यह टेस्ट आपके शहर के पेटालोजी का लैब से बनवाईए और आपके शहर के जो एंडोकॉन अलजिस्ट है डावलाइज उनसे जाके मिलिए और उन यह टेस्ट करके नहीं एक करके उनसे आप ट्रीटमें ले सकते हैं तो इसके लिए थोड़ा सान बताना चाहूंगा कि मैं भारत ही की बात नहीं कर रहा हूं पूरे प्लेनेट पे डॉक्तर एसकुमार के सिवा यह टेस्ट को ही नहीं तो यह तो इसके लिए तोड़ा से आपको डॉक्तर नहीं तो इसके लिए तो उसमें यह सानी चीजा आती है तो हमने जो हमारे यहां पाया है कि 100% पेशन्ट के अंधरी नॉर्मल पाया जाता है तो हम इसको डायवेटीस कैसे करार दे हम इसलिए मैं कहता हूं कि साइंस इसकी इजाजत नहीं दे रहा है कि जाए या आपको बदुमेह कब पेशन्ट करा दे जाए मेडिकल फील जरूर दे सकता है क्योंकि वो फास्टिंग पोस्ट में यह करें तो मैं बोराओं कि अदूरे जांच के बिना आज भारत का हर वो पेशन्ट है जो डायवेटीस से पीडित है डिक्लेड एस डायवेटी जिसको डायवेटीस नहीं है वो डायवेटीस की दवाईयां कहा रहा है और उसके सेकेंडरी प्राबलम या तो उसकी आँख खराब हो रही है उसकी किड्नी खराब हो रही है सेक्शल प्राबलम जो मैं बहुत स्पेसिप की बात करना चाहता हूँ इतनी ज़्यादा सेक्श ही हो रही है मुझे कैशे भी तीक करो दिन बोलता हूँ बिटा नभी तो आधा विचार वई से ही ठीक हो जाता है और क Keys peso में लेकर आथा है तो बेसिकली सब ठीक हो जाता है तो बेसिकली शूघर जो है वो unused होती है cellular level पे उसका pathway block हो जाता है तो वो sugar अंदर नहीं जा रही है सेल के अंदर और वो बड़ी हुई रहती है इसको आप diabetes करार दे रहे जैसे एक दर्वाजा है हम इस रूम में आपके हैं तो दर्वाजा बंद है अभी कोई आ नहीं सकता है ऐसे ही हमारे शरीर के अंदर जो है more than hundred trillion cells है याने नाकपूर में जतनी building बनी हुई है उनकी जो इटे है उससे दस गुना इटोस के से हमारे एक रतनागरजी का शरीर बना हुआ या मेरा शरीर बना हुआ है और हर कोशिका में दस हजार दर्वाजे हैं और दस हजार दर्वाजे से शुगर को अंदर जाना है अब वो शुगर अंदर जा नहीं रही किसी कारण से क्योंकि उनके जो receptor है वो block है जिसको medical वाशा में insulin resistance का दर्जा देएगिया है पुरे विश्यो में insulin resistance के बारे में हर आदमी बात करता है लेकिन उसके उपर solution नहीं डून रहा है और इसलिए sugar बड़ी हुई थी और उसको stamping हो जाती कि आपको diabetes है अगर मैं खिराब doctor नहीं है लेकिन एक अच्छी सोच रखते है अगर मैंने या किसी कारण से अगर उग दर्वाजे खुल गए तो मुझे बताइए क्या शक्कर ब्लड में बड़ी भी मिलेगी नहीं अगर मैंने दर्वाजे खोल दिये उस शक्कर अंदर चली गई तो बड़ी हुई sugar आपको ब्लड में मिलेगी क्या नहीं इस इस वाट एक्जटली जड़ी जड़ीटीस sugar का cellular level पे इस्तमाल होना नहीं होता है इसके लिए बड़ी वे sugar कोई diabetes बोलते हैं रोज दर्वाजे है उसको अगर sensitizers दे के खोल दिया जाए तो sugar अपने आप अंदर आ जाती है आपको diabetes के लिए किसी कोई दवाईयों की ज़रत नहीं मुझे लगता है कि यह बीमारी का नामों निशान मिठी जाए मिठ सकता है क्यों नहीं मिठेगा लेकिन उसकी सोच वहां तक जानी चाहिए कि भाई यह क्यों हुआ जैसे टीवी के बारे में एक जवाने में नहीं सोच चाहती थी आज अगर आपको टेंपरिचर आ जाए तो उस पहला टेस्ट होता है कि आपको टेंपरिचर कितना है उसके बाद में सेकेंड होता है कि आपको टाइफाइट का टेंपरिचर है मलेरिया है यह सिंपल खासिफ सदी उसके बाद में आपकी ट्रीटमेंट चाले होती ये एक चीज जिसमें मिसिंग है ये टेस्ट अगर करा लें तो मुझे नहीं लगता आने वाला कल भारत का हर आदमी मदूमे डायविटी से मुक्त होने में समय बिल्कुल नहीं लेगा लेकिन हर वो पेशेंट हर वो जो लोग इससे जुड़े हुए हैं इसके उपर अगर गौर करें उसको समझे और आगे बढ़े तो आने वाला कल भारत सो प्रतीशत भारत डायविटी से मुक्त होने में समय नहीं लगएगा बिल्कुल नहीं लगएगा और मैं भी समझता हूँ कि जो बाते हैं आज हमने डॉक्टर साथ से की उसको अगर हम समझ पाए और तो हम बिल्कुल अपने आप में कह सकते हैं कि देर इस नो डायविटी इफ यू नो के एन ओर डव्लीव नो डायविटीज भागेश्री ये डॉक्टर भागेश्री हमारे साथ में है आज के दौर में पापा की परी ये नाम का चलन बड़ा अलग वे में लिया जा रहा है लेकिन यहां पर जो पापा की परी वैटी होगी है इनका असोसियेशन बहुत अच्छी तरह से पूरी जर्नी में आप डॉक्टर साथ के साथ में रही है काफी अवार्स तो लिये लिये लेकिन सभी पेशिंस को ट्रीट करने में उनके लिए ट्रीटमेंट के साथ-साथ में जो इनका अप्रोप्रेट थेरपी है उसको संभालना यह सब करते वगत आपका अनुभव कैसे रहा पापा के नाते भी और एक सीनियर बॉस होने के नाते भी किस बॉंडिंग को सबढ़ना चाहिए तो सबसे पहले तो मैं यहीं चाहूंगी कि बहुत जैसे चलन आपने कहा है कि पापा की परी बोलते लेट्कियों को यहां मेरा बॉंडिंग जो है डॉक्तर एसकुमार के साथ ही इस माइ फादर्ली फिगर बट्वी आर मोलाइक हम लोग फ्रेंड जैसे हैं यहां पर उनको मुझे डाटना है वह्टे भी जहां उनको पिता जैसे रहना पिता जैसे पर मोचली हम लोग वर्किंग शेडूल में साथ में होते हैं, वो मेरे लिए ना बॉस जेसे रहते हैं, ना मेरे पापा जेसे, मैं एक ही इसको बॉंड का नाम देना चाहूंगी, कि वो है दोस्ती, जो एक पापा और अपनी लड़की के बीच में जो रिलेशन होता है, वो हम मुझे देखते हैं, उनका तो काफी ज्यादा एक्सपिरियंस है, मैं जब से पेशेंस देख रही हूं, जो उनका मुझे काम आ रहा है, मैं चाहूंगी, कि जो मेरा एक्सपिरियंस है, और आगे इसी लेगेसी को मैं इसी तरह लेके जाओ, जो उनका सपना है, कि चलते चलते डाक्टर साब, आप हमारे दर्शेकों को क्या टेक हो मेसेज देना चाहेंगे? जो आपके इंडिकालोजिस्ट हैं या डाइबिटिक डाइबिटलोजिस्ट उनसे जरूर मिलिए, एक टेस्ट उनसे बात करिए, करवाईए और उनके उपर उनसे जो भी सलाह मशरुआ करना था है, क्योंकि इंडिया में मैं अकेला हूँ, मैं सब तक नहीं पहुंश अकता और इंडिया मेरा अकेले का नहीं आप सबका है, तो आप अपने खुद के इंटरेस्ट में करिए ये, अगर आपको कहीं किसी भी तरह से नहीं मिल पा रहा है, कोई सपोर्ट नहीं मिल पा रहा है, तो आप बिसीन चैनल के मादेम से हमसे जुड़ सकते हैं, आप हमारा सारे कॉंटेक नमबर यहां से आपको मिल जाएंगे, मैं उनसे गुजारिश करूँगा, कि हमसे जरूर एक बार मिले, बाद में उसको करना नहीं करना, यह आपका मौलिक अधिकार है, लेकिन मैं इस समय समझता हूँ, कि भारत का एक सिंपल नागरिक होने के नाते, भारत के लो हो, आज के बाद आपको डाइविटीस से डरना नहीं है, एक छोटा सा मुझे समय दें तो मैं वाक्या मैं करना, एक वाक्या करना अज़द, मेरे दिल्ली में एक ऐसा बंदा आया मेरे पास में, जो उसके पास पांच फाइलें थी, पचीस साल से वो डाइविटीस से पीड वो पचीस साल से सिर्फ चकर ही काट रहा है, वो भी गया होगा, वो मद्यप्रदेश अभी शतीस गड़ में एक प्लेस है शेडोल, वहां से वो मुझे मिलने के लिए दिल्ली आया हो, दिल्ली आने के बाद जो मैंने समय उसके में देखा, मैंने ये टेस्ट कराई, तो मैं देखा कि सो यूनिट इंसुलीन वो ले रहा था, सो यूनिट इंसुलीन इतने सानुसल ले रहा है, बटे तरे को तो डायबिटीज है यो बिचारे दोनों मियाँ भी इतना रो, इतना रो, सरप्राई चुड़ो, सर, रोते हैं, मेरे आख में आशू आ जाते हैं, मैं तो ब जो देड़ मैंने के अंदर उसकी इंसुलीन टोटली मैंने जीरो की शुगर उसकी त्रार्फ में आगया और उसके एक नई जिंदगी मिली है उसको आप सोचिए मैं अभी किसी को नाम रखना नहीं चाहूंगा लेकिन ये कब तक चलेगा एक आदमी चोरी करता है आप उसको अंदर डाल देते हो सारी दफाएं लग जाती है ये इनसान एक चलते फटते इनसान को एक चलती फटती लाश बना दिया जाता है बन रहे तो इसके उपर तो किसी ने सोचना चीए मुझे ऐसा लगता है कि सच बोलना कोई कराइम नहीं है जो मैं हमेशा बोलता हूँ मेरी कोशिश है कि लोगों तक ही जाएं और जो लोगे देख रहे हैं ये अपने और लोगों को ये जो साक्षातकार जो आप मेरे इंटर्यूट ले रहे हैं लोगों तक बाता है लोगों तक जाएं ताकि आने वाला कल उनके जीवन में या उनके दोस्तों के जीवन में या बहुत अच्छी जिंदगी वो बिताने की यहां से हम प्रेड़ना लिके जा रहे हैं और मैं भी समझता हूँ कि दर्श को कंसिप जो है अब काफी कुछ क्लियर हो गए होंगे और जिनको भी डायबिटिक से डर लगता है वो डर आप अपने मन से निकाल दीजिए आपके डाय साप को आज यहां पर एक नाम देने जा रहे हैं क्योंकि 300 पैसे दिनों में 300 दिन तो आप सर सफरी करते रहते हैं चाहे वो नैशनल लेवल पे हो एंटर नैशनल लेवल पे तो ऐसे मैन ओफ विंग्स हमारे साथ में यहां पर आज हमारे साथ में मौझूद थे जिन्नों ने बहुत ही मौलिक मारगे दर्शन में किया डायबेटिक अडर हमारे मन से निकाला मैं आप दोनों को बहुत सारी शूपकामनाय देता हूं ऐसी मुलाकात के साथ फिर आपके समक्षा हाजिर होंगे बहुत और शुक्रिया डॉक्टर एसकुमार आपने आज नया नाम दे दिया मुझे मैं नाव विंग्स सभी बात है कहीं कहीं मुझे दिन में तीन तीन चार चार में एरपोर्ट शेश करता हूं क्योंकि क्नेक्टिविटी नहीं मिलती है लेकिन इसके यह ना बहुत एरपोर्ट में लोग मिलते हैं मुझे दीर दीर आके बात करते हैं आप डॉक्टर कुमार है ना सर आपको मैंने देखा था बहुत अच्छा लगा मैं दर्शकों को यह बताना चाहूंगा कि आपके तीन करोड से ज्यादा सब्सक्राइबर हैं और तीन लाग से ज्यादा लोग रोज सर के जो नहीं ने इज़ाद किया हुए वीडियोज यूट्यूप पे आते उनको देखते हैं यह अपने आपने बहुत बड़ा अच्छ चाहए बड़ा थे आपको अपके परिवार को आप दोस्तों को आप сюда कार सकते हैं फिर से एक बार में ड00 अशकुमार ब्ड़क्टार बंगेश्री का शुक्र गुजान hom कि आज आप हमारे स्टुडियो में और हमें इतना मारे का दर्शिन किया बहुत बलशी कैस झाल